Alright, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों आज हम कंपेयर करेंगे कुछ ही टाइम पहले इंडिया में लॉन्च हो दो किलर स्पेक्स वाले लो बजट 5G smartphones को, जिनका नाम है Oppo a3x और Xiaomi redmi a3 Pro, और जानेंगे कि इन दोनों मोबाइलों के फीचर्स के अकॉर्डिंग कौन सा mobile बेस्ट होगा। सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों मोबाइलों के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें Oppo a3x में आपको 6.67 इंचेस के I P S L C D display देखने को मिलेगी। वहीं Xiaomi redmi a3 Pro में आपको 6.88 इंचेस के I P S L C D display देखने को मिलेगी। Oppo में आपको 264 ppi screen density देखने को मिलेगी, वहीं Xiaomi में आपको 260 ppi screen density देखने को मिलेगी। Oppo में आपको पांडा ग्लास की स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी, वहीं Xiaomi में आपको कोई भी स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें वेट की तो Oppo का वेट आपको 187 ग्राम देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi का वेट आपको 193 ग्राम देखने को मिलेगा। तो वेट में आपको दोनों mobile एकदम सिमिलर देखने को मिलेंगे। अगर बात करें रिफ्रेश रेट की तो Oppo में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होगा, वहीं Xiaomi में आपको 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो दोनों mobile में आपको फ्रंट ग्लास और बैक ऑफ फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा। अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो Oppo में आपको एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि कलर ओएस 14 पे बेस्ड होगा। वहीं Xiaomi में आपको एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि हाइपर ओएस पे बेस्ड होगा। चिपसेट की बात करें तो Oppo में MediaTek Dimensity 6300 processor आपको देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi में आपको MediaTek Helio G81 Ultra processor आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के ग्राफिक्स की तो Oppo में Mali G57 MC2 GPU आपको देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi में आपको Mali G52 MC2 GPU देखने को मिलेगा। अगर बात करें कार्ड स्लॉट की तो दोनों mobile में कार्ड स्लॉट होगा। अगर बात करें इंटरनल मेमोरी की तो Oppo में sixty four G B one hundred twenty eight G B का वेरिएंट्स आपको देखने को मिलेंगे, वहीं Xiaomi बस आपको one hundred twenty eight G B में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें रैम की तो दोनों mobile बस आपको चार जी बी में ही देखने को मिलेंगे। अगर बात करें स्टोरेज टाइप की तो दोनों mobile में E double M C five point one storage type होगा। और अगर बात करें कैमरा सेगमेंट की तो Oppo में आपको 8 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi में आपको 50 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मेन कैमरा आपको Xiaomi का काफी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो दोनों mobile में 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो दोनों mobile में मोनो स्पीकर्स होंगे और दोनों mobile में आपको three point five M M jack का फीचर भी देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो दोनों mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा और दोनों mobile में आपको two point zero type C U S B port भी देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी की तो दोनों mobile में इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी दोनों के फीचर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। अगर बात करें बैटरी सेगमेंट की तो Oppo में आपको पाँच हज़ार सौ एम एच के एल एफ बैटरी देखने को मिलेगी, वहीं Xiaomi में आपको पाँच हज़ार एक सौ साठ एम एच के एल एफ बैटरी आपको देखने को मिलेगी। चार्जिंग की बात करें तो Oppo में आपको 45 वॉट के फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी, वहीं Xiaomi में आपको 10 वॉट की सिंपल चार्जिंग ही देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे बैटरी सेगमेंट आपको Oppo का काफी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कलर्स की तो Oppo में ब्लैक, व्हाइट और पर्पल कलर्स आपको देखने को मिलेंगे, वहीं Xiaomi में आपको ब्लू और ग्रीन कलर्स देखने को मिलेंगे। इंडिया में Oppo a3x का प्राइस 13,499 होगा, वहीं Xiaomi redmi a3 Pro का प्राइस 8,990 होगा।
तो दोस्तों ये था इन दोनों मोबाइलों का कंप्लीट कंपैरिजन। ओवरऑल दिखाए तो दोस्तों प्राइस के अकॉर्डिंग दोनों मोबाइल में काफी अच्छे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन परफॉर्मेंस के बेसिस पे इस कंपैरिजन का विनर होगा Oppo a3x। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।